कारेवाही के आरम करने से पूर्व मैं सभी महानबाओं को रार्ष्रगान के लिए आवंत्रित करता हूँ करता हूँ प्रिंद्य हिमाचल यमुनाघंगा उचल जल धिकरंगा तवशुभ नामे जागे तवशुभ आशुष मामे गाहे तव जयताथा जन जन मंगल दायक जय हे थानक भाग्य विधादा जय हे जय हे जय हे जय हे जय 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 हे भारतिय संस्कृति एवं परमपरा में अतिति देवो भवा सर्वो परी है यहां उपस्तित परम आजरनीय प्रदान मंत्री महोदे केंद्र के माननीय मंत्री गण विबिन राज्यों के राज़पाल महोदे उप राज़पाल महोदे विबिन प्रदेशों के मुख्य मंत्री गण उप मुख्य मंत्री गण एवं मंत्री गण भारत के संसद के माननी सजसे गंड विबिन राजियों के विदान सबा के सजसे गंड वा अन गंड मानने वरिष्ट महानबाओं को मैं साधर प्रणाम एवं अविवादन करता हूँ और हर्याना के महा महीम राजपाल और सभी नागरियोकों के ओर से धन्यवाद और आभार व्यक्त करता हूँ आपकी इस अनुग्रह एवं अनुकमपा से हम कृतार थे स्रीमान आज बहुत पवित्र दिन है अश्विन महीने का पूर्दिमा का तिती है आज भगवान वालमी जी के पवित्र जैन्ती है हम सब के लिए बहुत ही पवित्र और शुब दिन है रामा एंड गरंद के रचेता को आज हम मनसा, वाचा, कर्मनह, ज्ञान और नवन करते हैं अब मैं माननिय राजपाल महोदे से शेपत ग्रहन समारो आरम करने की अनुमती चाहूंगा माननिय राजपाल महोदे ने अनुमती प्रजान कर दी है हतार इस समारों की कारेवाही आरम की जाती है माननिय राजपाल महोदे ने श्री नायब सिंग्जी की हर्याना राजपे मुक्य मंत्री के पद पर निउप्टी की है अब मैं श्री नायब सिंग्जी से निवेजन करता हूं कि वे पद एवं गोपनियता की शेपत ग्रैंड करने के लिए मंच पर पदारे हुआ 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 है मैं इस्वर की सवत लेता हूं कि मैं विदी द्वारा स्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची सरधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की परबूता और अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं हर्याना राज्य के मुख्या मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का सर्धा पूर्वत और सुद्ध अंतकर्ण से निर्वहन करूंगा तथा भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना मैं सब परकार के लोगों के प्रती सविधान के और वीदी के अनुसार नियाए करूंगा नायव सिंग सैनी इसवर की सब्त लेता हूँ कि जो विश्य हर्याना राज्य के मुख्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को उस अवस्था को छोड़ कर जबकि ऐसे मुख्य मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के उचित निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो अन्य अवस्था में मैं परत्यक्ष या प्रोक्ष रूप में संसोचित या परकट नहीं करूँगा ऍञा ओून रूना गूना परकद कि थेइ захा पनी करूँगा भास या बाझ वाफ में चाटिस घूंगा४न भी कर्वार केरका कि भुमुग्ते की? माननिया राज जपाल महोदे न आजरनिया मुक्यमंत्री जी के परामर्श पर श्री अनिल विजजी को अर्याना राज के मंत्री के पद पर नियुक्ति की है अब मैं श्री अनिल विजजी से निवेदन करता हूँ कि वे पद एवं गोपनियता की शपत करने के लिए मंच पर पदारे मैं अनिल विजजी इश्वर की शपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के समिधान के प्रती सच्ची श्रदा और निश्चा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं हर्याना राजिया के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का श्रदा पूर्वक और शुद अंतैकरन से निर्वहन करूंगा तदा भै या पक्षपात अनुराद या द्वेश के बिना मैं सब प्रकार के लोगों के प्रती सम्धान के और विदी के अनुसार नियाए करूंगा मैं अनिल विच इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विश्य हर्याना राजिया के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को उस अवस्ता को छोड़कर जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के उचित निर्वेहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो अने था वस्ता में मैं परत्यक्ष या प्रोक्ष रूप से संसूजित या प्रगट नहीं करूंगा गुच्थ याज दो याज फित नहीं करूंगा करेंगा माननिय राज जपाल महोदेय ने आजरनिय मुक्य मंत्री जी के परामर्श पर स्वी क्रिशन लाल पवार जी की हर्याना राज के मंत्री के पद पर नियुक्ति की है अब मैं स्वी क्रिशन लाल पवार जी से निवेदन करता हूँ कि वे पद एवं गोपनियता की शपत क्रहन करने के लिए मंच पर पदारे मैं किर्शन लाल पवार इसवर की सफत लेता हूँ कि मैं वीदी दुवारा स्ताफित भारत के स्विधान के परती सच्ची सर्दा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की पर्बूता और अखंड़ता अक्सुन रखूँगा मैं हर्याना राज्जे के मंत्री के रूम में अपने करतवियों का सर्दा पुरोग सुद अंते करन के निर्वायन करूँगा तथा भैया पक्सफात अनुराग या द्वेश के बिना में सब परकार के लोगों के परती सविधान के और विदी के अनुसार नियाए करूँगा किर्शनलाल पुमार इस वर की सपत लेता हूं की जो विशे हर्याना राज्जे के मंत्री के रूप में विशार के लिए लाजाएगा अत्वा मुझे ग्याथ होगा उसे किसी वेक्ति या वेक्तियों को उस अवस्ता को छोड़ कर जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तियों के उचित निर्वैन के लिए ऐसा करना अपेक्सित हो अन्य अवस्ता में मैं परतक्स या प्रोक्स के रूप में संसुचित या परकट नहीं करूँगा इज के रकटाम के रषद में में स्व 문ब का उतक्स या परस्ते हो थैज़क पाननीय राज्यपाल महुदे ने आजरनीय मुक्य मंत्री जी के परामर्श पर श्री राव नर्बीर सिंग जी को हर्यानक राज्य के मंत्री के पद पर नियुक्ति की है अब मैं श्री राव नर्बीर सिंग जी से निवेदन करता हूँ कि वे पद एवं गोपनियता की शपत ग्रहन करने के लिए मंच पर पधारे मैं नर्बीर सिंग इश्वर की सबत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्तापित भारत के सर्विधान के पड़ती सची सर्दा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की परभूता और अखंता अक्षून रखूंगा मैं हरियाना राज्य के मंत्री के रूप में अपने पकर्त्यवों का सर्दा पूर्वक और सुन्द अध्यकरन से निर्भेन करूंगा तता भैया पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना मैं सब परकार के लोगों के पड़ती सवीधान के और विदी के अनुसार नियाय करूंगा मैं नर्वीर सिंग इश्वर की सबत लेता हूँ कि जो इस विश्य हरियाना राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाए जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को उस अवस्था को छोड़ कर जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवों के उचीत निर्वेन के लिए ऐसा करना उपेक्सित हो अथ्वा से मैं पर्त्रक्स या परोग्स रूप से संसूचित या परकट नहीं करूंगा माननिय राज़पाल महदैने आज़र निय मुक्य मंत्री जी के परामर्श पर श्री महीपाल धंडा जी को कि हर्याना राज़ के मंत्री के पर नियुक्ति की है अब मैं श्री महीपाल धंडा जी से निवेदन करता हूं कि विपाद एवं गोपनियता कि शफ़द क्रेंड करने के लिए मंच पर पदारे मैं महीपाल धंडा इस्वर की सब्त लेता हूं कि मैं विदी द्वारा स्तापित भारत के सविधान के परती सची सर्दा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं हर्याना राज्य के मंतरी के रूप में अपने करतव्यों का सर्दा प्रुवक और सुद अंतकरन से निर्वेन करूंगा तथा भै या पक्षपात अनुराग या दवेश के बिना मैं सब प्रकार के लोगों के परती सविधान के और वीधी के अनुसार न्याय करूंगा मैं इपाल ढंडा इस्वर की सब्त लेता हूं कि जो विशे हर्याना राज्य के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी वैक्ती या वैक्तियों को उस अवस्था को छोड़ कर जबकी ऐसे मंतरी के रूप में अपने कर्तवियों के उचित निर्वैन के लिए ऐसा करना अपेक्सित हो अन्य अवस्था में मैं प्रतेक्स या प्रोक्स रूप में संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा झाहenden कर चल्फ कर इस किसी बड़स कर अभासर, ऑफ देश कर दो destंmmaly कर रहcers जोड़ना कर दूए कर अवस्था si या कर दूए माननिय राजपाल मोहदय ने आजरनिय मुख्यमंत्री जी के परामर्श पर श्री विपुल गोयल जी की हर्याना राज़ के मंत्री के पद पर नियुक्ति की है अब मैं श्री विपुल गोयल जी से निवेजन करता हूँ कि विपद एवं गोपनियता की शफ़त करने के लिए मंच पर पदारे मैं विपूल गोयल इश्वर की शफ़त लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा स्थापेत भारत के सम्मिदान के परती सची शर्दा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंटा अक्षुन रखूंगा मैं हर्याना राज्ये के मंत्री के रूप में अपने करतेवों का शर्दा पूर्वक और शुद अंतेकरन से निर्वेन करूंगा तथा भैया पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना मैं सब परकार के लोगों के बरती सम्मिदान के और विदी के अनुसार नियाय करूंगा मैं विपुल गोयल इश्वर की शबत लेता हूँ कि जो विशे हर्यार राज्ये के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी वेक्ती या वेक्तियों को उस अवस्ता को छोड़ कर जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतेवियों के उजित निर्वेन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो अन्य वस्था में मैं परत्यक्ष या परोग्ष रूप में संसुचित या परकट नहीं करूँगा अन्य वस्था में। माननीय राजपाल मौदैने आजर्नीय मुख्यमंत्री जी के परामर्श पर श्री हर्विंद कुमार शर्मा जी को हर्याना राज्य के मंत्री के पद पर नी उक्ति की है हब मैं श्री अर्विंद कुमार शर्मा जी से निवेजन करता हूँ कि वेपाद एवं गोपनियता की शपत क्रहंड करने के लिए मंच पर पदारे मैं दॉक्टर अर्विंद कुमार शर्मा इश्वर की शपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा स्तापित भारत के समिधान के प्रती सची शर्धा और निस्टा रखूंगा मैं भारत की प्रगुता और अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं हर्याना राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तवय का शर्धा पूरक और शुद अन्त करंड से निर्वेन करूंगा तथा बहय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सब परकार के लोगों के प जो विशे हर्याना राजे के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को उस अवस्था को छोड़ कर जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवों के उचित निर्वेन के लिए ऐसा क करना अपेक्षित हो अन्य अवस्ताक में मैं पर्तिक्स या प्रोक्ष रूप में संसुचित या परकट नहीं करूंगा करना अपेक्षब करूंगा रुबसिस्ताक में परक चाहिए या है जोज़ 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 माननीय राज़पाल मौदे ने आजरनीय मुक्यमंत्री जी के परामर्श पर श्री शाम सिंग राणा जी को हर्याना राजे के मंत्री के पद पर नियुक्ति की है अब मैं शाम सिंग राणा जी से निवेधन करता हूँ कि वे पद एवं गोपनियता की शपत ग्रैंड करने के लिए मंच पर पदारे मैं शाम सिंग राणा इस्वर की सफ्त लेता हूँ कि मैं विदी दुवारा स्तापेत भारत के सविधान के प्रते सची सर्दा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की परभुता और अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं हरियाना राज्य के मंत्री के रूम में अपने कर्तवियों का सर्दा पूर्वक और सुध अंत करण से निर्वहन करूंगा तदा भै और पक्सपात अनुराग या द्वेश के बिना मैं सब परकार के लोगों के प्रते सविधान के और विधी के अनुसार नए करूंगा मैं श्याम सिंग राणा इस वर की सब्त लेता हूँ कि जो विशय हरियाना राज्य के मंत्री के रूम में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथुआ मुझे ग्यात होगा उसे किसी वेक्ति या वेक्तियों को उस अवस्ता को छोड़ कर जबकि ऐसे मंत्री के रूम में अपने करूंगों के प्रते उचित निर्वहन के लिए ऐसा करना उप्रिक्षित हो अन्य अवस्ताक में मैं परतक्स या प्रोक्स रूप में संचुल्जित या परकट नहीं करूंगा कर दोथ इस अवस्ता को माननिय राज़पाल महोदे ने आजर निय मुक्यमंत्री जी के परामर्श पर श्री रणबीर गंगवा जी की हर्याना राज़ के मंत्री के पद पर नियुक्ति की है अब मैं श्री रणबीर गंगवा जी से निवेधन करता हूं कि वेपद एवं गूपनियता की शेपक रहन करने के लिए मंच पर पदारे मैं रणबीर गंगवा जी स्वर की स्कत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के से विधान के परती सच्ची सरधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की परभूता और अखंडता आक्षून रखूंगा मैं हर्याना राज्य के मंत्री के रूप में अपने कृतवियों का सरधा पूर्वक और सुद्ध अंतकन से निर्वेन करूंगा तथा भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना मैं सब परकार के लोगों के परती सविधान के और विधी के अनुसार न्याई करूंगा मैं रणबीर गंवा इस्वर की स्पत लेता हूँ कि जो विश्य हर्याना राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को उस अवस्था को छोड़कर जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के उचित निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षित हो अन्य अवस्था में मैं प्रतेक्स या प्रोक्स रूप से संसुसित या प्रकट नहीं करूँगा अन्य वाद प्रोक्स रूपिश या प्रोक्स रूपिशती या बिरुक्स रूपिशिक्स रूपिश। माननीय राजपाल महोदे ने आजर नियम मुक्य मंत्री जी के परामर्श पर श्री कृशन कुमार जी की हर्याना राज़ के मंत्री के पदपर भी उप्ति की है अब मैं स्री कृशन कुमार जी से निवेदन करता हूँ कि वे पद एवं गोपनियता की शपत ग्रहन करने के लिए मंच पर पदारे मैं कृशन कुमार बेदी इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा साफित भारत के सविधान के प्रती सच्ची सर्धा और निश्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता एक्षुन्ने रखूंगा मैं हर्यान राज्या के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का सर्धा पूरुवत और सुध अंत करन से निल्वहन करूंगा ततब है या पक्सपाथ अनुराग या द्वेश के बिना मैं सब प्रकार के लोगों के प्रती सविधान के और विधी के अनुसार नियाए करूंगा मैं क्रिशन कुमार बेदी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विश्य हर्यान राज्या के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को उस अवस्था को छोड़ कर जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के उचित निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो अन्या अवस्था में मैं परतक्स या प्रोक्स रूप में संसूचित या परकट नहीं करूंगा अन्या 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 अन्य माननिय राजपाल मौदय ने आजरनिय मुक्य मंत्री जी के परामर्श पर श्रीमती सुती चौधरी जी की हर्याना राज के मंत्री के पद पर नियुक्ति की है अब मैं श्रीमती सुती चौधरी जी से निवेदन करता हूँ कि वे पद एवं गोपनियता की शेफद गरंड करने के लिए मंच पर पदा रहे I I'm Shruti Chaudhary Do swear in the name of God That I will bear true faith in allegiance to the constitution of India As by law established That I will uphold the sovereignty and integrity of India That I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a minister For the state of Haryana And that I will do right to all manner of people In accordance with the constitution and the law Without fear or favor, affection or ill will I I Shruti Chaudhary Do swear in the name of God That I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons Any matter which shall be brought under my consideration Or shall become known to me as a minister for the state of Haryana Except as may be required for the due discharge of my duties as such minister The Second माननिय राज जपाल माननिय आजणनीय मुक्य मंत्री जी के परामर्ष पर कुमारी आरती सिंग राउज जी की हर्यनाराज़ के मंत्री के पद पर नियुक्ति की है अब मैं कुमारी आर्ती सिंग राओ जी से निवेदन करता हूँ कि वे पद की एवं गोपनियता की शपत ग्रैन करने के लिए मंच पर पदा रे मैं आर्ती सिंग राओ ईश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विदी द्वारा स्थापित भारत के सम्विदान के प्रती सची शद्धा और निष्ठा रखूँगी मैं भारत की प्रभता और अखंडता अक्षुन रखूँगी मैं हर्याना राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का सद्धा पूर्वक और शुद्ध अंत्करन से निर्वाहन करूँगी तथा भै या पक्षपात अनुराग या दुएश के बिना मैं सब प्रकार के लोगों के प्रती सम्विदान के और विदी के अनुसार न्याए करूँगी मैं ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के उचित निर्वाहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो अन्य अवस्था में मैं प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप में संसूचित या प्रकट नहीं करूँगे अजने क्स national के लिए Ready लगे लिए येष रूप में अपने करूँगी माननिया राज़पाल महुदैने आदर्निय मुक्यमंत्री जी के परामर्श पर श्री राज़ेश नागर ची हर्याना राज्य के राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार के पद पर नियुक्ति की है अब मैं श्री राज़ेश नागर जी से नवेधन करता हूं की वेपद एवम गोप्रियता की शपत ग्रेंड करने के लिए मंच पर पदाड़े मैं मैं राजेश नागर इश्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा स्तापित भारत के सविदान के पृति सच्ची शर्दा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की परवुता और खंड़ता अक्षुन रखूँगा मैं हरियाना राज के राज मंतरी सतंतर परवार के रूप में अपने कर्तवयों का सब्दा पूर्वक और सुप अंतकरन से निर्वान करूँगा तता बह्य या भक्सपाद, अनुराग या द्वेश के बिना मैं सब परकार के लोगों के पिरती सवीदान के और विदी के अनुचार नियाएक करूँगा मैं राजेश नागर इश्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय हर्याना राज के राजमंतरी सतंतर परवार के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे याद होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को उस अवस्ता को छोड़ कर जबकि ऐसे राजमंतरी सतंतर परवार के रूप में अपने करतों के उचित निर्वान के लिए ऐसा करना अक्षेपित और अन्य अच्वा मैं परत्याक्ष या परोक्ष रूप में सुचित या परगट नहीं करूँगा मैं अन्य भंपा स्यंस्ते राजमं परे को अमंचित या बाले की लिए को खopen माननियर राजपाल मोदे ने आदरनिय मुख्य मंत्री जी के परामर्श पर श्री गाव्रो गौतम जी की हर्याना राज्य के राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार के बद पर लियुक्ति की है अब मैं श्री दौरो गौतम जी से निवेदन करता हूँ कि वे पद एवं गोपनियता की शपत ग्रेंड करने के लिए मंच पर पदारे मैं गौरव गौतम इस्वर की सपन देता हूँ कि मैं विदी द्वारा स्थापित भारत के संविधान के पृति सच्ची सिर्दा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की प्रवता और अखंड़ता अक्ष्ण रखूँगा मैं हर्याना राज्य के राज्य मंत्री स्वतंतर प्रवार के रूप में अपने कर्तवों का सिर्धा पूर्वक और सुद्ध अंतकरन से निर्वेन करूँगा तता भै या पक्षबात अनुराग या देश के बिना मैं सब प्रकार के लोगों के प्रती सविधान के और विदी के अनुशार नियायक करूँगा मैं गौरव गौतम इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशे हरियाना राज्य के राज्य मंत्री स्वतंतर प्रवार के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा मैं उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को उस अवस्ता को छोड़कर जबकि ऐसे राज्य मंत्री स्वतंतर प्रवार के रूप में अपने कर्दवों के उचित निर्वहान के लिए ऐसा करना पेखित हो अन्य अवस्ता मैं मैं प्रतक्ष और जा प्रोक्ष रूप मैं संसूचित्या प्रकट नहीं करूँगा अब मैं परमाजर निय प्रजान मंत्री जी का और मंच पर आसीन सभी महानवाओं का तैदिल से आब बाहर और धन्यवाद वेक्ष करता हूँ और नवनियुक्त मुक्य मंत्री जी का और मंत्री गर्ण का कुश्ब काम नाए और साधर साधुवाद देता हूँ अब मैं माननिय राजपाल महदे जी से अनुमती चाहूंगा कि आज की कारवाई समाप्त करें माननिय राजपाल महदे की अनुमती से आज के समारों की कारवाई समाप्त की जाती है आप सभी से राष्टगान के लिए अनुरोज करता हूँ जलधितरंगा तवशुभ नामे जागे तवशुभ आशिश मांगे गाहे तवजय गाथा जनगन मंगल दानक जय हे पानक भाद्यविधाता जय हे, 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 जय हे